आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में। वैसे तो मैं इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में पहले ही एक वीडियो बना चुका हूं, लेकिन उस वीडियो में मैंने पुराने तथ्यों पर चर्चा की थी और इस वीडियो में मैं कुछ नए तथ्यों पर बात करने वाला हूं जो बहुत महत्वपूर्ण हैं। हड़प्पा सभ्यता या फिर कहें सिंधु घाटी सभ्यता दुनिया की प्राचीन सभ्यताओं में से एक मानी जाती है। हमें इस सभ्यता के बारे में जानकारी अलेक्जेंडर कनिंघम, जॉन मार्शल, sir Mortimer Wheeler के द्वारा प्रस्तुत की गई रिपोर्टों से मिलती है। इन्हीं रिपोर्टों के आधार पर भारतीय इतिहासकारों ने हड़प्पा सभ्यता या सिंधु घाटी सभ्यता का इतिहास लिखा है, परंतु कुछ तथ्य भारतीय इतिहासकारों ने अपने तरफ से प्रस्तुत किए हैं जो आजकल विवाद का विषय बन गए हैं। हालांकि मैं विवादित तथ्यों पर ज़्यादा बात करना पसंद नहीं करता हूं, लेकिन इस वीडियो में मैं कुछ तथ्यों पर बात ज़रूर करूंगा। तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले आप इस मैप को देखिए, ये है सिंधु घाटी सभ्यता। और सिंधु घाटी सभ्यता जिस समय हमारे देश में प्रचलित थी उस समय दुनिया में और भी सभ्यताएं प्रचलित थी। जैसे ये चीन में सभ्यता प्रचलित थी, मेसोपोटामिया में सभ्यता प्रचलित थी, इजिप्ट में सभ्यता प्रचलित थी। मेसोपोटामिया और इजिप्ट के बारे में मैं फिर कभी एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं विस्तार से बात करूंगा। इस वीडियो में मैं केवल इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में ही बात करूंगा। अब यहाँ पे देखो इस मैप को, इस मैप में आप लोगों को ये रेड रेड एरिया दिखाई दे रहा होगा हल्का हल्का सा। तो इतने बड़े एरिया में हड़प्पा सभ्यता कहें या सिंधु घाटी सभ्यता कहें वो फैली हुई थी। इसको आपको ध्यान से देखना है। यहाँ पे नाम भी लिखे हुए हैं, जैसे ये मोहनजोदारो लिखा हुआ है, ये हड़प्पा लिखा हुआ है। तो यहाँ की कुछ नदियों के बारे में भी मैं आपको थोड़ी सी जानकारी दे देता हूँ। जैसे ये आपको दिखाई दे रही होगी लाइन, तो ये है सिंधु नदी और सिंधु से ही ये है झेलम, और झेलम के बाद है ये चिनाव, आपको ये दिखाई दे रही होगी, ये है चिनाव। फिर है ये रावी और रावी के बाद है ये सतलज। तो ये है पांच नदियां, इनको आपको ध्यान रखना है। अब बात करते हैं इस सभ्यता के नामकरण पर, क्योंकि कुछ लोग इस सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता कहते हैं, कुछ लोग सिंधु घाटी सभ्यता कहते हैं, कुछ लोग सरस्वती सभ्यता कहते हैं। तो वास्तविक में सही नाम क्या है उस पर बात करते हैं। प्रारंभ में यानी कि शुरुआत में इस सभ्यता को सिंधु घाटी सभ्यता के नाम से ही पुकारा गया था, क्योंकि इस सभ्यता के जो स्थल थे वो सिंधु नदी और उसकी सहायक नदियों के आसपास में ही थे। तो इसीलिए विद्वानों ने क्या किया कि इस सभ्यता को सिंधु घाटी सभ्यता कहना शुरू कर दिया था। लेकिन जैसे ही रंगपुर, लोथल और कालीबंगा जैसे नए स्थलों की खोज हुई और ये स्थल न तो सिंधु नदी के आसपास थे और न ही उसकी सहायक नदियों के आसपास थे। इसीलिए विद्वानों ने क्या किया कि इस सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता कहना ही उचित समझा, क्योंकि इस सभ्यता के अंतर्गत सबसे पहला खोजा जाने वाला स्थल कौन सा था? हड़प्पा था। तो उसी के नाम पे इस सभ्यता का नाम हड़प्पा सभ्यता रख दिया गया था और वास्तविक नाम भी यही है। तो उम्मीद है अब आपको ये बात समझ में आ गई होगी। अब बात करते हैं हड़प्पा सभ्यता के खोज के बारे में। सर्वप्रथम 1826 में चार्ल्स मेसन के द्वारा हड़प्पा नामक स्थल के खंडरों की जानकारी दी गई थी। 1856 में लाहौर से कराची के मध्य रेलवे लाइन बिछाने के दौरान अंग्रेज अधिकारियों ने सरकार को इसके बारे में विस्तृत जानकारी दी। इसके बाद भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के जनक अलेक्जेंडर कनिंघम ने हड़प्पा नामक स्थल के खंडरों का सर्वेक्षण करवाया। 1861 में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग की स्थापना की गई। 1902 में लॉर्ड कर्जन के द्वारा जॉन मार्शल को भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग का महानिदेशक नियुक्त किया गया था। तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि सबसे पहले इस सभ्यता के बारे में जानकारी किसने दी थी? 1826 में चार्ल्स मेसन ने दी थी। अब ये चार्ल्स मेसन कौन थे, इनके बारे में भी थोड़ा जान लेते हैं। चार्ल्स मेसन को सिपाही, रिपोर्टर, मुद्रा शास्त्री, खोजकर्ता, पुरातत्वविद सब कुछ माना जाता है और ऐसा माना जाता है कि चार्ल्स मेसन ही पहले यूरोपीय व्यक्ति थे जिन्होंने हड़प्पा के खंडरों की खोज की। अफगानिस्तान में अनेक बौद्ध स्थलों को खोजने का श्रेय भी चार्ल्स मेसन को ही दिया जाता है। और यहाँ पे आपको ये पॉइंट भी याद रखना है कि भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग की स्थापना कब की गई थी? 1861 में की गई थी। ये फोटो आप जो देख रहे हो ये अलेक्जेंडर कनिंघम की है। इन्हें ही भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग का जनक माना जाता है। अब बात करते हैं हड़प्पा सभ्यता के उत्खनन पर। जॉन मार्शल ने 1921-22 में दयाराम साहनी और माधोस्वरूप वत्स को खुदाई करने के लिए भेजा था। कहाँ पे? हड़प्पा नामक स्थल पे भेजा था। इसके बाद 1922-23 में राखालदास बनर्जी को खुदाई करने के लिए मोहनजोदड़ो नामक स्थान पर भेजा था। हड़प्पा और मोहनजोदड़ो से जो वस्तुएं प्राप्त हुई थी उन्हीं के आधार पर जॉन मार्शल ने क्या किया था कि हड़प्पा सभ्यता की पहली आधिकारिक रिपोर्ट 1931-32 में पेश की थी। अब बात करते हैं हड़प्पा नगर के बारे में। इस सभ्यता का खोजा जाने वाला ये पहला नगर था। हड़प्पा नगर आधुनिक पाकिस्तान के पंजाब प्रदेश में स्थित मोंटगोमरी जिले में रावी नदी के बाएं तट पे स्थित है। क्षेत्रफल की दृष्टि से हड़प्पा सभ्यता का ये दूसरा सबसे बड़ा नगर माना जाता है और पहला कौन है? मोहनजोदड़ो। उत्खनन कार्य के दौरान हड़प्पा से कुछ मोहरें प्राप्त हुई थीं जिन पर एक सींग वाले पशु का चित्र बना हुआ है। काल की दृष्टि से यानी कि समय की दृष्टि से हड़प्पा नगर की सबसे निचली परत 3300 ईसा पूर्व की मानी जाती है और सबसे नवीन परत 1300 ईसा पूर्व की मानी जाती है। यहाँ पर थोड़ी सी मैं बात जरूर करना चाहूँगा। आपको तो ये पता ही है कि ये हड़प्पा नगर कहाँ है, आधुनिक पाकिस्तान में है। पाकिस्तान में कहाँ? पाकिस्तान के पंजाब में। पंजाब दो हैं, एक भारत में है, एक पाकिस्तान में है। तो जो पाकिस्तान में पंजाब है उसमें एक मोंटगोमरी जिला है और उस जिले में जो रावी नदी है तो उसके बाएं तट पे ये बसा हुआ है हड़प्पा नगर। और हड़प्पा से एक महत्वपूर्ण मोहर प्राप्त हुई थी जिस पर एक सींग वाले पशु का चित्र बना हुआ है, जो आप सामने देख रहे हो, यही मोहर प्राप्त हुई थी। कहाँ से? हड़प्पा से। हड़प्पा में जब खुदाई हुई तो इस सभ्यता की सबसे नीचे वाली जो परत है वो लगभग 3300 ईसा पूर्व की मानी जाती है और नवीन जो परत है वो 1300 ईसा पूर्व की मानी जाती है। इस तथ्य को भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है। आप जो फोटो देख रहे हो, ये ऊपर वाला जो फोटो है वो जॉन मार्शल का है और नीचे वाला फोटो है ये राखालदास बनर्जी का है। अब बात करते हैं मोहनजोदड़ो के बारे में। ये नगर आधुनिक पाकिस्तान के सिंध प्रांत के लरकाना या ननकाना जिले में सिंधु नदी के दाहिने तट पर स्थित है। इस नगर का उत्खनन कार्य राखालदास बनर्जी के द्वारा किया गया था। मोहनजोदड़ो को हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर माना जाता है। उत्खनन के दौरान यहाँ से स्वास्तिक चिन्ह और एक सील पर तीन मुख वाले देवता की मूर्ति जिसके चारों ओर हाथी, गैंडा, चीता और भैंसा के चित्र बने हैं। एक कांस की नाचती हुई महिला यानी नर्तकी की मूर्ति मिली है। अनाज रखने की सबसे बड़ी इमारत जिसे इतिहासकारों ने अन्नागार लिखा हुआ है और इसी में एक नहाने का स्थान भी है। इतिहासकारों ने नहाने वाले स्थान को स्नान कुंड लिखा हुआ है। यहाँ पर थोड़ी सी मैं बात करना चाहूँगा। यहाँ पर लरकाना और ननकाना दो नाम लिखे हुए हैं। वैसे तो इतिहास में लरकाना नाम ही लिखा हुआ है, लेकिन कुछ लोगों ने मुझे बताया है कि उसका वास्तविक नाम है ननकाना, तो मैंने दोनों नाम यहाँ पे लिख दिए हैं, तो आप लोग इसे समझ लेना। और यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि मोहनजोदड़ो से क्या-क्या प्राप्त हुआ था। एक तो स्वास्तिक चिन्ह हुआ था। आप जो देख रहे हैं स्वास्तिक चिन्ह, ये दो प्रकार के यहाँ से प्राप्त हुए थे। एक तो ये वाला प्राप्त हुआ था और दूसरा ये वाला प्राप्त हुआ था। अब आपको ध्यान रखना है कि ये वाला कहाँ चलता है, सनातन संस्कृति में चलता है, और ये कहाँ चलता है, ये बौद्ध धर्म में चलता है। आपने भगवान बुद्ध की मूर्ति जरूर देखी होगी, तो कुछ मूर्तियों में उनके सीने पे यही वाला स्वास्तिक चिन्ह देखने को मिलता है। और मोहनजोदड़ो से क्या प्राप्त हुआ था? मोहनजोदड़ो से एक सील पर तीन मुख वाले देवता की मूर्ति जिसके चारों ओर हाथी, गैंडा, चीता और भैंसा के चित्र बने हुए हैं, ये प्राप्त हुई थी। आप जो सामने देख रहे हो यही प्राप्त हुई थी। इसको आप लोग ध्यान से देखो, इस पे बहुत विवाद है। इतिहासकार दो भागों में बटे हुए हैं। कुछ इतिहासकार, भारतीय जो कुछ इतिहासकार हैं वो कहते हैं ये भगवान शिव हैं। अब इसके पीछे उन्होंने क्या तर्क दिया है? इसके पीछे उन्होंने केवल इतना तर्क दिया है कि पीछे जो चित्र छपे हुए हैं जानवरों के, इसीलिए वो भगवान शिव हैं। और कुछ इतिहासकार ऐसा कहते हैं कि नहीं, ये भगवान शिव नहीं है। वो ये दलील देते हैं कि पहली बात, भगवान शिव कभी भी नग्न अवस्था में नहीं रहे और इस मोहर में जो व्यक्ति बैठा हुआ दिखाई दे रहा है वो बिल्कुल नग्न अवस्था में है। आप उसके लोअर पार्ट पर ध्यान दीजिए। और दूसरी दलील वो देते हैं कि भगवान शिव ने कभी भी अपने सिर के ऊपर जो इस व्यक्ति ने रखा हुआ है वो ऐसा कुछ नहीं रखा, वो ये दलील देते हैं। तो इतिहासकार यहाँ से दो भागों में बटे हुए हैं। और सच्चाई तो ये है कि इस सील पर जो व्यक्ति बैठा हुआ दिखाई दे रहा है उसका क्या नाम है क्या नहीं है कोई नहीं जानता, लेकिन लोगों ने अपने स्वार्थ के लिए इस बैठे हुए व्यक्ति को अपना बनाना शुरू कर दिया है। कोई कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है। जब तक सही प्रमाण न मिल जाए तब तक कुछ भी कहना संभव नहीं है। और क्या मिला था मोहनजोदड़ो से? एक कांस की नाचती हुई महिला यानी नर्तकी की मूर्ति मिली थी। आप जो सामने देख रहे हो ये मिली थी। अनाज रखने की सबसे बड़ी इमारत जिसे अन्नागार इतिहासकारों ने लिखा हुआ है, जिसमें एक स्नान कुंड था। आप जो सामने देख रहे हो ये, तो इतनी चीजें मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई थी। वैसे तो बहुत सारी हुई थी, लेकिन जो मुख्य थी उनकी मैंने यहाँ पर चर्चा की है। अब एक तथ्य पर और बात करते हैं। 1920 के दशक में हुई खुदाई के दौरान मोहनजोदड़ो की टीले यानी बौद्ध स्तूप को कुषाण काल का माना गया था, क्योंकि यहाँ पर कुषाणकालीन सिक्के पाए गए थे। कुषाणकालीन सिक्कों के आधार पर ही भारतीय इतिहासकारों ने मोहनजोदड़ो के टीले यानी बौद्ध स्तूप को कुषाणकालीन माना था। परंतु हाल ही में नेपल्स विश्वविद्यालय के पुरातत्वविद जियोबानी विरार्डी के द्वारा किए गए शोध से पता चला है कि ये टीला 2100 ईसा पूर्व का है। कुषाणकालीन सिक्के बाद में इस स्थान पर डाले गए थे। यहाँ पर थोड़ी सी मैं बात करना चाहूंगा। आपको जो टीला सा दिखाई दे रहा है, बेसिकली ये टीला नहीं है, बौद्ध स्तूप है। और सबसे पहले इसी को देखा गया था और इसी के आसपास कुषाणकालीन सिक्के प्राप्त हुए थे। इसके बाद इसके आसपास की खुदाई हुई तो यहाँ पे कुछ जगह मिलने लगी। इसके बाद और खुदाई हुई तो पूरा शहर मिला। इसी को इतिहासकार लिखते हैं कि ये टीला है, लेकिन वास्तविक में ये टीला नहीं, एक बौद्ध स्तूप है। पाकिस्तान सरकार ने यहाँ एक बोर्ड भी लगा रखा है, उस पर स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है कि ये एक बौद्ध स्तूप है। आप लोग एक काम करना, गूगल अर्थ या गूगल मैप पे जाना, वहां पे टाइप करना मोहनजोदारो और मोहनजोदारो को देखना आप लोग। जब आप टीले को देखोगे ना, इस टीले को, तो यहाँ पे स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है स्तूपा। तो ये स्तूपा ही है, ना कि टीला है, लेकिन भारतीय इतिहासकारों ने इसको टीला लिखा हुआ है। शुरुआत में तो इस टीले को ऐसा माना गया था कि ये कुषाण काल का है, क्योंकि यहाँ पे कुषाणकालीन सिक्के प्राप्त हुए थे। लेकिन अभी हाल ही में नेपल्स विश्वविद्यालय के पुरातत्वविद जियोबानी बेरार्डी के द्वारा एक शोध किया गया और उससे पता चला है कि ये तो 2100 ईसा पूर्व का है। अब बात करते हैं भिरड़ाना के बारे में।
ये हरियाणा के फतेहाबाद जिले का एक बड़ा कस्बा है और दिसंबर 2014 में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के द्वारा यहाँ पर एक शोध किया गया था, जिससे ये पता चला है कि ये हड़प्पा सभ्यता का अब तक का खोजा जाने वाला सबसे प्राचीन नगर है या फिर कहें कस्बा है। इस कस्बे को लगभग 7500 ईसा पूर्व का माना गया है। अब बात करते हैं हड़प्पा सभ्यता के काल के बारे में। हड़प्पा सभ्यता के काल के संबंध में इतिहासकार एक मत नहीं है। हड़प्पा सभ्यता का सबसे प्राचीनतम काल 8000 ईसा पूर्व माना जाता है। नवीनतम काल 1300 ईसा पूर्व माना जाता है। रेडियो कार्बन पद्धति के आधार पर हड़प्पा सभ्यता का समय 2500 से 1500 ईसा पूर्व के मध्य माना गया है। तो आपको ध्यान रखना है कि सबसे प्राचीनतम 8000 ईसा पूर्व का माना गया है और नवीनतम 1300 ईसा पूर्व का माना गया है और रेडियो कार्बन पद्धति के आधार पर 2500 से 1500 ईसा पूर्व के मध्य माना गया है। अब बात करते हैं हड़प्पा सभ्यता और वैदिक सभ्यता में क्या अंतर है उस पर। नंबर एक, हड़प्पा सभ्यता के लोग प्रकृति की पूजा किया करते थे। नंबर एक, वैदिक सभ्यता के लोग हवन के माध्यम से इंद्र और अग्नि की पूजा किया करते थे। ऋग्वेद में इसके बारे में विस्तार से जानकारी आपको मिल जाएगी, तो आप लोग अच्छे से पढ़ सकते हैं। इधर मैंने हड़प्पा सभ्यता के बारे में लिखा है और इधर मैंने लिखा हुआ है वैदिक सभ्यता के बारे में। एक एक पॉइंट दोनों का हो गया है। अब बात करते हैं नंबर दो, दूसरे पॉइंट पर। हड़प्पा सभ्यता के लोग मांस का सेवन किया करते थे। नंबर दो, वैदिक सभ्यता में वैदिक सभ्यता के लोग मांस का सेवन नहीं किया करते थे। नंबर तीन, हड़प्पा सभ्यता नगरीय सभ्यता थी। और नंबर तीन, वैदिक सभ्यता ग्रामीण सभ्यता थी। ये बात बिल्कुल सही है, वैदिक सभ्यता बिल्कुल ग्रामीण सभ्यता थी और हड़प्पा नगरीय सभ्यता थी। नंबर चार, हड़प्पा सभ्यता के लोगों को लोहे का ज्ञान नहीं था। नंबर चार, वैदिक सभ्यता के लोगों को लोहे का ज्ञान था। वैदिक सभ्यता के जो लोग थे उन्हें लोहे का ज्ञान था। नंबर पांच, हड़प्पा सभ्यता में मातृ सत्ता प्रचलित थी, यानी ये सभ्यता महिला प्रधान थी। पुरुष और महिला जो होते हैं तो महिला प्रधान होती थी इस सभ्यता में, पुरुष प्रधान नहीं होता था। नंबर पांच, वैदिक सभ्यता पितृ प्रधान सभ्यता थी, यानी कि इसमें पुरुष को प्रधान माना जाता था, महिला को प्रधान नहीं माना जाता था। तो ये था वैदिक सभ्यता और हड़प्पा सभ्यता में अंतर। तो यहां से ये अनुमान लगाया जा सकता है कि हड़प्पा सभ्यता द्रविड़ सभ्यता थी, क्योंकि वैदिक सभ्यता में बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो हड़प्पा सभ्यता से मैच नहीं करती हैं। यहाँ पर मैं एक तथ्य पर और बात करना चाहता हूँ। आप सामने जो तस्वीर देख रहे हो, इसमें आपको कुछ गोल गोल पत्थर दिखाई दे रहे होंगे। इन पत्थरों पे बहुत विवाद है, इतिहासकार एक मत नहीं है। कुछ भारतीय इतिहासकार लिखते हैं कि ये शिवलिंग हैं और दूसरे इतिहासकार कहते हैं कि ये मामूली से सिर्फ पत्थर हैं, नदी में आसानी से ये आपको मिल जाएंगे। तो जो इतिहासकार ऐसा मानते हैं कि ये शिवलिंग है, उन्होंने अपनी किताबों में भी इसको शिवलिंग ही लिखा हुआ है। उन किताबों को आम लोगों ने पढ़ा तो आम लोगों ने उस चीज को स्वीकार कर लिया। यहीं से विवाद शुरू हो गया है। और अगर आपको भी लगता है कि ये शिवलिंग है तो आप इसे मान सकते हो, कोई बुराई की बात नहीं है। और जिसको नहीं लगता है कि ये शिवलिंग नहीं है तो वो भी मान सकता है, इसमें भी कोई बुराई की बात नहीं है। अपनी अपनी सोच है और अपना अपना नजरिया है। मैं तो आपको केवल वही जानकारी दे रहा हूं जो वास्तविक है। अब बात करते हैं हड़प्पा सभ्यता के अंत पर। यहां से और विवाद शुरू होता है। हड़प्पा सभ्यता का अंत कैसे हुआ, इसका उत्तर कोई नहीं दे सकता, क्योंकि इतिहासकार एक मत नहीं है। इतिहासकार तरह तरह की दलीलें देते हैं। अब उनकी दलीलें सुन लीजिए। नंबर एक, जॉन मार्शल और रविंद्र सिंह बिष्ट ने कहा है कि हड़प्पा सभ्यता का अंत बाढ़ से हुआ था। इस पर थोड़ी सी बात कर लेते हैं, क्योंकि इस विचार को बहुत सारे लोग मानते भी हैं कि इस सभ्यता का अंत बाढ़ से हुआ था, लेकिन मैं नहीं मानता हूं। मैं ऐसा मानता हूं कि इस सभ्यता का अंत बाढ़ से तो कतई नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि इसके बारे में मैंने बहुत सारी जानकारी पढ़ी है। जब आप मोहनजोदाड़ो के बारे में पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि वहां पर कितने सारे कंकाल प्राप्त हुए थे, जिन्हें कुल्हाड़ियों से काटा गया था, जिनमें बच्चे, महिलाएं, पुरुष सब शामिल थे। तो क्या बाढ़ से ये सब हो सकता है? बिल्कुल नहीं हो सकता, क्योंकि बाढ़ कुल्हाड़ी लेके नहीं आती है, बाढ़ आएगी आपको बाहर ले जाएगी। तो ये मत भी पूरी तरह से स्वीकार नहीं किया जा सकता है। नंबर दो, आर एल स्टाइन और अमलानंद घोष ने कहा है कि हड़प्पा सभ्यता का अंत जलवायु परिवर्तन से हुआ था। शुरुआत में मैंने आपको क्या पढ़ाया था कि हड़प्पा सभ्यता की समकालीन कौन-कौन सी सभ्यताएं थीं। एक तो चीन में थी, मेसोपोटामिया में थी और इजिप्ट में थी। जब हम इन सभ्यताओं के बारे में पढ़ते हैं तो हमें जलवायु परिवर्तन जैसी घटना का उल्लेख नहीं मिलता है। मुझे लगता है कि सिर्फ जलवायु परिवर्तन हड़प्पा सभ्यता में ही हुआ था, पूरी दुनिया में कहीं हुआ ही नहीं था, जैसा कि आर एल स्टाइन और अमलानंद घोष ने कहा है। चलो मान लेते हैं कि जलवायु परिवर्तन से हुआ था, फिर भी यहाँ पे यही तथ्य आता है कि मोहनजोदड़ो में जो कंकाल प्राप्त हुए उनका क्या। ये तथ्य बहुत मजबूत है, तो इस मत को भी पूरी तरह से स्वीकार नहीं किया जा सकता है। नंबर तीन, M R Sahni, George Dales और आर एल राइक्स ने कहा है कि हड़प्पा सभ्यता का अंत भूकंप से हुआ था। चलिए मान लेते हैं कि भूकंप से हुआ था, लेकिन फिर भी एक प्रश्न खड़ा होता है कि मोहनजोदड़ो में जो इतने सारे कंकाल मिले, जिन्हें कुल्हाड़ियों से काटा गया था, जिनमें बच्चे, महिलाएं सब थी, तो क्या भूकंप कुल्हाड़ी लेके आया था? देखिए, ये एक बहुत मजबूत तथ्य है, जब तक कोई इसको नहीं तोड़ेगा तब तक मैं स्वीकार नहीं कर सकता हूं। तो मेरे अनुसार ये तथ्य भी पूरी तरह से सही नहीं है। नंबर चार, अमेरिकी इतिहासकार कैनेडी ने कहा है कि हड़प्पा सभ्यता का अंत मलेरिया की महामारी से हुआ था। अब मैं इस पर क्या कहूँ, फिर भी वही प्रश्न खड़ा होता है यहाँ पे भी। तो मेरे हिसाब से ये भी पूरी तरह से सही नहीं है।
नंबर पाँच, एम दिमित्री एव जो रूस के इतिहासकार थे वो कहते हैं कि हड़प्पा सभ्यता का अंत गाज यानी कि बिजली गिरने से हुआ था। आज तक तो मैंने कहीं भी ऐसा नहीं पढ़ा है कि बिजली से पूरी सभ्यता का अंत हो गया हो, मैंने तो नहीं पढ़ा है भाई, आप लोगों ने पढ़ा हो तो मुझे कमेंट करके आप लोग बता सकते हैं। चलो स्वीकार कर लेते हैं इसको कि ऐसा हुआ होगा, लेकिन फिर भी एक प्रश्न खड़ा होता है कि मोहनजोदड़ो में जो कंकाल मिले जिन्हें कुल्हाड़ियों से काटा गया था, उनका क्या? जब तक कोई मत इस तथ्य को काटता नहीं है तब तक उसको स्वीकार नहीं किया जा सकता। तो मेरे हिसाब से भी ये मत भी पूरी तरह से सही नहीं है। नंबर छः, गार्डन चाइल्ड मैके पिगट और मार्टिमर व्हीलर ने कहा है कि हड़प्पा सभ्यता का अंत आर्यों के राजा इंद्र ने किया था, क्योंकि ऋग्वेद में इंद्र को पुरंदर कहा गया है और जिसका अर्थ होता है घर और शहरों को उजाड़ने वाला। हाँ, ये मत कुछ जबरदस्त है, इसको अवश्य ही स्वीकार किया जा सकता है, परंतु थोड़ी सी गलती है। ये निश्चित तौर पर नहीं कहा जा सकता कि आर्यों के राजा इंद्र ने ही किया हो, किसी और ने भी किया हो सकता है, क्योंकि ऐसा कोई अभिलेख तो मिला नहीं है जिसमें लिखा हो कि इंद्र ने इस सभ्यता को खत्म किया था। तो इसको भी पूरी तरह से स्वीकार नहीं किया जा सकता, लेकिन हाँ कुछ हद तक ये सही है। क्यों सही है उसकी आगे चर्चा करते हैं। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के महानिदेशक जॉन मार्शल ने 1931 में मोहनजोदड़ो एंड द इंडस सिविलाइजेशन 1931 के नाम से एक रिपोर्ट प्रस्तुत की, जिसमें उन्होंने कहा मोहनजोदड़ो में एक डेड मैन गली है जिसमें एक खोपड़ी का कंकाल तथा एक वयस्क की छाती का कंकाल, कुछ हाथ की हड्डियां प्राप्त हुई हैं जो बिल्कुल भुरभुरी अवस्था में थी। ये जानकारी कहाँ मिलती है? ये जानकारी मिलती है Mohenjodaro and the Indus civilization नाम की एक रिपोर्ट है, उसमें मिलती है। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के महानिदेशक मार्टिमर व्हीलर ने अपनी report Harappa 1946 ancient India journal 1947 में कहा है कि मोहनजोदड़ो के साक्ष्यों में पुरुष, महिलाओं और बच्चों का बड़ी बेरहमी से जनसंहार किया गया था। पुरुष तथा महिलाओं के जो कंकाल प्राप्त हुए हैं उन पर आभूषण भी थे। इससे ये अनुमान लगाया जा सकता है कि किसी भी पुरुष या महिला की साधारण मृत्यु होने पर उसके साथ आभूषणों को नहीं दफनाया जाता है और कुछ कंकालों को कुल्हाड़ी जैसे हथियारों से काटा गया था। जॉन मार्शल जो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के महानिदेशक थे, उनकी भी रिपोर्ट यही कहती है। और मार्टिमर व्हीलर ये भी भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के महानिदेशक थे, इनकी भी रिपोर्ट यही कहती है। और जो कंकाल मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुए थे वो भी किसी युद्ध की ओर इशारा करते हैं। ये कहना बिल्कुल उचित नहीं है कि ये आर्यों के राजा इंद्र ने किया है, क्योंकि ये तो आप एक मन के आधार पर कह रहे हो। भारत में बहुत सारे यात्री आए, आप उनके यात्रा विवरण पढ़ो, हुएन सोंग ने अपने यात्रा विवरण में खंडरों की चर्चा की है। जब आप यात्रियों के यात्रा विवरण पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि भारत का वास्तविक इतिहास क्या है, उस समय हमारा देश कैसा था। भले ही कोई यात्री हमारी विचारधारा का हो या ना हो, लेकिन उसके यात्रा विवरण को हमें जरूर पढ़ना चाहिए। उसमें से कुछ ना कुछ जानकारी हमें अवश्य ही अच्छी मिलती है, क्योंकि जब आप तरह-तरह के यात्रियों के यात्रा विवरणों को पढ़ेंगे तो आपको कुछ-कुछ जानकारी मिलना शुरू हो जाती है। एक तथ्य की मैं और यहाँ पे बात करना चाहूँगा कि इब्न बतूता ने ही अपने यात्रा विवरण में जब वो सिंध में यात्रा कर रहा था तो एक ऐसा पशु देखा था जिसके माथे पे एक सींग था। इब्न बतूता ने उस पशु का नाम लिखा हुआ है गेंडा। और हड़प्पा सभ्यता में एक ऐसी मोहर भी प्राप्त हुई है जिस पे एक सींग वाले पशु का चित्र मिलता है। तो इब्न बतूता के रिहला से भी बहुत अच्छी जानकारी प्राप्त होती है। तो ये तो थी हड़प्पा सभ्यता के बारे में जानकारी। कुछ नए तथ्यों को मैंने पढ़ा था, उन तथ्यों को मैंने आप सबके साथ इस वीडियो में शेयर किया है। तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।